Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर रुमाल की मदद से सर्दियों के लिए, न्यू बेबी के लिए टोपी बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ तरह का रुमाल लिया है। इसकी चौड़ाई नौ इंच है, नौ इंच से थोड़ी सी ज़्यादा और लंबाई है साढ़े आठ इंच। अब हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमें आठ इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर हल्की सी गुलाई करके हमें कटिंग कर देना है और यहाँ पर कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को सीधा करेंगे। ये पट्टी हमारी एक या डेढ़ इंच चौड़ी होगी। अब हम यहाँ पर फोल्ड करके कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर रुमाल को लेंगे और इसको उल्टा रखेंगे। तो यहाँ पर हमारा कट है और जो हमारा पट्टी वाला कट है दोनों को मिलाकर रखेंगे और इसमें कुछ इस तरह से प्लेटें डालेंगे। प्लेट का जो डायरेक्शन है वो हमें अपनी तरफ रखना है। तो नीचे से हमारी पट्टी बराबर आनी चाहिए, इतनी प्लेट हमें डालनी है। तो एक तरफ से मैंने पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेते हैं। तो अब हम यहाँ पर प्लेट का डायरेक्शन बाहर की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर पट्टी को रख के सिलाई लगा देंगे। तो कुछ इस तरह से मैंने पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसको सीधा रखेंगे और इसमें हमें दाब सिलाई लगा देनी है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो देखिए इस तरह से मैंने पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और बीच सेंटर पर निशान लगा देंगे और यहाँ पर हमें एक या दो इस तरह से प्लेट को डाल लेना है। तो यहाँ पर मैं एक प्लेट को डाल लेती हूँ। तो कुछ इस तरह से हमारी टोपी बनकर आई है और यहाँ पर मैंने दो पट्टी सिली हैं। पट्टी की लंबाई अपने हिसाब से भी रख सकती हैं। तो अब हम यहाँ पर एक पट्टी को लेंगे और इसको हमें पहले इस तरह से रख के देख लेना है। फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को उल्टी तरफ से रखेंगे और फिर यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमें मजबूती से सिलाई लगा देनी है और इसी तरीके से दूसरी तरफ भी पट्टी को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी पट्टी को सिल लिया है और इस तरह से हमारी जो टोपी है वो बनकर तैयार हो गई है। ये टोपी मैंने न्यू बेबी के लिए बनाई है। तो इसी तरीके से आप भी रुमाल की मदद से बहुत ही सुंदर सी टोपी बना सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।